और बड़ी कबर आ रही है पटना से जहां पर बीट सिक्षकों का वेतन निर्धारन नहीं अभी तक हुआ है चटे चरण में बहाल ये 40,000 सिक्षक वेतन के निर्धारन के इंतजार में दो साल की सिवा के बाद निर्धारन होना था प्रसिक्षित वेतन मान के लिए ACS से मांग जो है वो जरूर की गई दी और विभाक ने अभी तक कोई पत्रे से लेकर जारी नहीं आधे वेतन पर काम कर रहे हैं ये तमान जो सिक्षक हैं ब्रिज कोट को लेकर अब तक कोई पहल नहीं की गई यानि कि इस वक्त इन सिक्षकों की परिशारी जो है वो बढ़ी हुई है तो बड़ी खबर बेट सिक्षकों का वेतन निर्धार नहीं हुआ है हाना कि इससे लेकर जो समय सारणी निर्धारित की गई थी उसमें दो साल का वक्त दिया गया था कि दो साल के बाद वेतन मान जो है वो निर्धारित कर दिया जाएगा लेकिन ये मांग मांग ही रह गई विभाग ने अभी तक इसे लेकर कुछ पत्र नहीं जारी किया यानि या समझस वाले स्थिती जो है वो सीधे तौर पर नजर आती है